Hello and welcome back everyone. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NBCC इंडिया stock की। देखिए आज के सेशन में, आज डेट है 24 जनवरी 24, आज के सेशन में लगभग पौने सात परसेंट ऊपर 105 के भाव पर यह बंद हुआ है। पिछले छह महीने में इस stock ने काफी शानदार परफॉर्म किया है। छह महीने में चालीस रुपए से बढ़कर इसका भाव 105 आ गया है। मोर देन 100% रिटर्न इसने आपको दिया है। तो ऐसे में बात करेंगे या आप stock में आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए या आपको इस stock में क्या करना है। सबसे पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट दिखाऊंगा। वीकली टाइम फ्रेम पर चलते हैं इस चार्ट पर। वीकली टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो 2017-18 में, 2017 में लगभग 142 के भाव पर ये stock ट्रेड करता था। ये एक पब्लिक सेक्टर कंपनी है, ये एक सरकारी कंपनी है। यहाँ पर लगभग 61% स्टेक इसका government of India, president of India के थ्रू ऑन करती है। तो देखिए पिछले छह महीने या एक साल में जिस तरह की रैली पीएसयू कंपनीज में आई है वही यहाँ हमें इस stock में देखने को मिला है। 40 से बढ़कर stock 105 आ गया है। कारण आपको पता है सारे पीएसयू stocks जो थे मोस्टली काफी अंडर वैल्यूड थे, बिल्कुल थ्रो अवे प्राइसेस पर आपको मिल रहे थे, थ्रो अवे वैल्यूएशंस पे मिल रहे थे। इसी वजह से इस stock में रैली आपको देखने को मिली है। ये stock आपको मैंने 2023 में बाय करवाया था, लगभग 45-50 रुपीज के आसपास बाय कराया था। उसके बाद आज इस stock पे मैं वीडियो बना रहा हूं। तो फटाफट देखते हैं इसका टेक्निकल चार्ट कैसा बन रहा है। 142 के आसपास होता था 2017 में, वहां से गिरा, कोविड में गिरकर लगभग 20 रुपए के आसपास भी आ गया था। फिर एक दो साल कुछ खास परफॉर्म किया नहीं, मैंने आपको कई बार बाय भी करवाया था, 2021-22 में, 23 में भी बाय करवाया था। अब देखिए stock में ब्रेकआउट आया और stock काफी तेजी से ऊपर निकला है, सीधा 105 पर पहुंच गया। यहाँ टेक्निकल चार्ट पर कैसे पैटर्न बन रहे हैं देखिए। टेक्निकल चार्ट पर अब ये ट्राई कर सकता है, ये जो इसके प्रीवियस हाई है 142 का, ये जो हाई है इसके पास 120, 25 इन लेवल के पास जाने की कोशिश कर सकता है। ये हमने टेक्निकल चार्ट पर ये पैटर्न देखा है, इस तरह का रिवर्सल पैटर्न बनता है जब stock काफी बड़ी मंदी के बाद वापस उभरता है तो वो प्रीवियस हाई जो होते हैं, जो प्रीवियस लाइफ टाइम होते हाई होते हैं, उसके पास जाने की कोशिश करता है। क्योंकि अब देखिए शॉर्ट टर्म में stock में काफी तेज मूवमेंट आ चुकी है, 40 से stock का भाव 105 हो चुका है। तो अभी इस stock को खरीदना, सीधा कल जाके खरीद लेना सही नहीं होगा मेरे हिसाब से। या अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है, stock में डिप आती है, तो आपको डेफिनेटली डिप में जरूर एंट्री करनी चाहिए। Stock अगर गिरता है और गिरने के बाद किसी कारणवश आपको 90 या 85 नीचे के लेवल अगर दिखा देता है तो वो मेरे हिसाब से उस डिप को खरीद लिया जाएगा, वहां से आपको stock में एक बाउंस बैक देखने को मिलेगा। तो नए लोग, जो लोग सवाल पूछ रहे हैं बार बार क्या इसको बाय करना है, आपको डिप का इंतजार करना चाहिए। इस stock में जो भी डिप आए आपको डेफिनेटली मेरे हिसाब से बाय करना चाहिए। 90 तक के लेवल का इंतजार करना चाहिए, 90, 85 या 92, 95, ये नीचे के लेवल का लगभग 10-15 रुपए नीचे अगर stock गिरता है, आता है, किसी भी कारणवश आता है, मैं ये नहीं कह रहा कि आएगा तो आएगा, तब आपको इसको जरूर खरीदना चाहिए मेरे हिसाब से। अभी फिलहाल stock काफी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में है और पिछले कुछ दिनों में ही सीधा 50 से सीधा 105 गया है, तो अभी फिलहाल इसमें बाय करना थोड़ा सा आपका जो बाय प्राइस होगा वो सही नहीं होगा। तो जो लोग नए बाय के लिए बार बार पूछ रहे हैं उनको एक बार अवॉइड करने के लिए कहूंगा। अब बात करते हैं जो लोग सेल के लिए बार बार पूछ रहे हैं कि आप प्रॉफिट बुक कर लें, सेल कर दें, नीचे के लेवल्स पे बाय किया हुआ है। डेफिनेटली अगर आप सेल करना चाहो कर सकते हो, प्रॉफिट बुकिंग में मैं कभी भी आपको मना नहीं करता हूँ। इतना जब बढ़ जाए stock शॉर्ट टर्म में ही सौ परसेंट बढ़ जाए, चालीस पचास रुपये बढ़ गया, तो डेफिनेटली प्रॉफिट बुक करना चाहो तो कर सकते हो। और जो लोग या होल्ड करना चाहते हैं इस stock को अगले तीन से छः महीने, तो डेफिनेटली आप बड़े टारगेट के लिए भी बैठ सकते हो, 120, 145, 140 तक के लेवल के लिए भी जा सकते हो। जिस तरह के मोमेंटम में ये stock है, जिस तरह के मोमेंटम में पब्लिक सेक्टर कंपनीज है, पीएसयू stocks हैं, यहाँ से ये stock आपको ऊपर जाता हुआ दिख सकता है।